दोस्तों ये है Marshall Major 4, ये एक wireless headphones है, बहुत भी बढ़िया battery life के साथ में आता है, तक विवन 80 प्लस आवस का battery life आपको मिल सकता है, अगर आप दिन में 2 से 3 घंटा इसे यूज़ करते हैं, आप imagine कर सकते हैं कि एक चार्ज पर ये कितने हफ़ते तक चल सकता है, चलिए सबसे बहले इसकी unboxing करते हैं, देखते रहिए, तो ये है Marshall Major 4 का box pack और ये दो color options में available है, मेरे बास ये brown color variant है, ये black color options में भी available है और ये wireless charging भी support करता है, लेकिन वो आपको अलग से खरीदना पड़ेगा, key highlight इसका ये है कि ये 80 प्लस hours battery life के साथ में आता है, जो की काफी बढ़िया है, और box के अंदर जो product है, उसे इस प्रकार से pack किया हुआ है, ये है वो headphones, और खास करके मुझे जो brown color है काफी पसंद आया है, इसकी जो quality है एकदम premium level की है, वैसे ये जो Marshall Major 4 है, इसे launch हुए काफी स आपको ये user manual booklet मिलने वाला है, और यहां पर देखिए, ये USB to type C cable दिया हुआ है, इसे आप charging के लिए यूज कर सकते हैं, और ये audio cable भी दिया हुआ है, अगर आप चाहें तो इसे ऐसा wired headphone की तरह भी यूज कर सकते हैं, ये भी एक major reason है कि मैंने ये जो Marshall Major 4 है, इसे खरीदा है, देखें जान तक fit का सवाल है, ये देखें, जो fit है, बहुत ये comfortable है, लेकिन छोटा सा issue है क्योंकि ये squarish shape के cups के साथ में आता है, हो सकता है कि कुछ लोगों के कानों पर ये properly fit ना हो, लेकिन मेरे कानों पर ये काफी बढ़िया तरीके से fit हो रहा है, इसकी best चीज मुझे य बड़िया performance आपको देने वाला है, अफकोस जो ANC feature है, वो जो background आवाज हैं, उन्हें real time में reduce करता है, तो वो feature इसमें नहीं दिया हुआ है, अगर आपको specifically ANC headphones चाहिए, तो ये जो headphone है, ये आपके लिए नहीं है, अब ये जो headphone है, इसमें जादा करके जो नए headphones market में आ रहे ह जिनमें advanced features है, वो आपको नहीं मिलने वाला है, मतलब कि ये जो headphone है, इसमें touch features नहीं है, यहाँ पर ये joystick button दिया हुआ है, और जैसे कि मैंने कहा, इसमें ANC नहीं है, और इसमें equalizer का भी option नहीं दिया हुआ है, मतलब कि जो भी settings इसमें है, preset, वो ही आपको use करना पड़ेगा, वैसे sound quality है काफी अच्छी है, balanced type का है, अगर आप on the move अपने आपको entertain करना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत ही बड़ी option है, especially इसलिए क्योंकि इसके बैटर लाइफ है बहुत ही बड़ी है, प्लस काफी हत तक ये comfortable भी है, अब दिखिए जो headphones है, इन्हें मैंने कुछ दिन नहीं है, बलकि ये जो cup है, जब कानों को touch करते हैं, उस area में दर्ध होता है, लेकिन अगर मैं headphones को थोड़ा सा move करूँ इस परकार से, तो जो दर्ध है वो चल जाता है, लेकिन फिर कुछ देर के बाद इस position में जो दर्ध है, वो आना शूरू हो जाता है, लेकिन ये actually एक major issue नहीं है, क्योंकि अगर आप ये जो headphones है, इन्हें जादा देर तक और जादा दिनों तक यूज़ करने लगेंगे, तो आपके जो कान है, उन्हें आदत पर जाएगी, और जो दर्ध है, बेसिकलिए आगे चल गे आपको नहीं होने वाला है, sound quality इसके काफे बढ़िया है, य जैसे कि मैंने कहा है, ये balance type का है, बेस बढ़िया है, जैसे Indian users को पसंद आता है, बहुत जादा high base नहीं है, एकदम medium type का है, लेकिन काफे अच्छा लगता है, अगर आप गाना सुन रहे हैं या फिर movies वाच कर रहे हैं, तो उसके लिए भी ये काफे बढ़िया है, इसमें ज ये headphones को पहली बार on करेंगे, जो button है से press करके, तबी से ही जो audio आपको सुनाई दिता है, जब ये on होता है, उसी से आपको तसलिय मिल जाती है, कि ये जो headphone है, इनकी quality premium level की है, अगर आप ये product खरीदना चाहते हैं, ये Amazon पर available है, दो color options में available है, इसका pricing है 11,999 रुपीज, देख इतरहें.